हूली पर इस एक ट्रेस की कार पर शराबियों ने किया हमला, अकेले चपलों से पीटा हूली के हुडंग के बारे में तो आपने सुना ही होगा लेकिन कुछ लोग शराब पी कर हूली का मस्ती भरामा हॉल खराब कर देते हैं ऐसे ही कुछ अराजक तत्वों का शिकार एक एक ट्रेस होगी हूली के दिन उन्हें काफी बुरा एक्पीरियंस जीलना पढ़ा रिपोर्ट्स के मताबिक हूली वाले दिन जरूरी काम से बाहर निकली इस एक ट्रेस पर 10-15 शराबियों ने हमला बोल दिया इन लोगों ने मिलकर ऐसा हुट डंग मचाया की एक ट्रेस घबरागी लेकिन उन्होंने फिर भी अकेले ही इन लोगों को ऐसा सबबक सिकाया की शराबी कभी बुला नहीं पाएंगे पूली के दिन ये घटना हुई जानी मानी टीवी एक ट्रेस चाहत खना के साथ वे शाम साथ बजे के करीब मलाड के पास से गुजर रही थी इसी बीच 10-15 शराबियों ने मिलकर उनकी कार के आगे हंगामा शुरू कर दिया शराबियों ने ड्राइवर को भी मारा और स्क्रीन शील्ड को भी तोड़ दिया वहीं चाहत ने आसपास खड़े लोगों से मदद करने की कहा लेकिन कोई उनकी मदद के लिए आगे नहीं आया मीडिया रिपोर्ट्स के माने तो चाहत ने तुरंत गाड़ी से बाहर निकल कर पुलिस को फोन किया वहीं उस वक्त उन्हें बचाने के लिए कोई नहीं आया किसी की मदद नहीं मिली तो चाहत अकेले ही गुर्मनों से भिड़ी इसके बाद एक ट्रेस ड्राइवर को बचाने के लिए उन शराबियों को पीटना शुरू कर लिया उन्होंने शराबियों को चपलों से पीटा चाहत खना की परसनल लाइफ की बात करें तो वे काफी मुश्किलों से गुजर रही है कुछ वक्त पहले ही उन्होंने अपनी मा को खो दिया है जिसका दर्द उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरिये शेयर किया था वहीं 2018 में ही उनका पती फरहान मिरजा से तलाख हुआ है चाहत में पती पर शारीर को और मानसिक प्रताड़ना के गंभीर आरोप लगाये थे वे कबूल है जैसे जाने माने शोज में नजर आ चुकी है